हेलो गाइज वेल्कम बैक टो न्यू व्लॉग और आज के व्लॉग में मैं आपको लेकर के आया हूँ डेली आनंद भ्यार टर्मिनल पे और मैं जा रहा हूं आयद्य धाम जंक्शन और यह जो नई ट्रेन लॉंच हुई है यह है अमरिद भारत एक्सपेस यह दरबंगा अमर आनंद भ्यार टर्मिनल से डेली से और यह जो ट्रेन है वह जाती है आपकी दरबंगा तक बट मैं आज ट्रेवल कर रहा हूं आयद्य धाम जंक्शन तर जो की पहुंचा देगी एक बच के तस मिनट में रात को और यह आनंद भ्यार टर्मिनल से निकल चुकी है इसका जो पहला जंक्शन आएगा अलीगर जंक्शन जो की आएगा चार चालेश पर काफी प्रीमियम ट्रेन है मैंने इसका जो कोच है जर्णल कोच का पे किया था सब्सक्राइब जबकि पहले था 300 रुपे था इसका 300 के आसपास था यह कुछ तरह से जर्णल कोच दिखता है कालर कॉंबिनेशन काफी अच्छा है हर तीट पर पहले लगे हुए हैं और तो और काफी प्रीमियम ट्रेंटरी और अभी हमारा जो है आ गया जंक्शन अलीगर जंक्शन हम पहुंच चुके पहला स्टॉपेस का चार चारिस पर यह टाइम से आ चुकी थी जिसमें यहां पर दो मिनट का होड़ते और दो मिनट बाद हमारी ट्रेन निकल गई थी ट्रेन की बात करूं कमफर्ट की तो काफी अच्छा कमफर्ट था इसमें और प्रीमियम पहुंच चुकी तो काफी अच्छी थी आम भारत आम लोगों जनता कि रहे ट्रेन थी और मुझे उमीद नहीं थी कि मैं इस तरह से बैट के जा पाऊंगा मुझे लगा था काफी भीड मिलेगी पर नहीं मुझे ऐसी कोई भी भीड नहीं मिली थी और यह अभी ट्रेन है उ जुनला जंक्षन आ चुका है 533 पर यह आने का टाइम है यहां दोवनट का होल्ड का इस ट्रेंड का और अगर मैं इसके स्लीपर कोच की बात करूं तो जोगी 600 रुपे पहले इसके टिकेट थी जिसे अब कर दिया है 330 रुपे तो काफी सस्ती यह कर दी गई है और इसके ब बात को और इसके बाद जोए आयुद्य अधाम आएगा हमारा एक बच के 10 मिनट पर कमफट काफी अच्छा था काफी प्रीमियम ट्रेंड थी क्रॉसिंग अभी यह कर रही है किसी ट्रेंड को पता नहीं और यह दर बंगा तक जाने वाली है और यह कुछ इस तरह से इसमें भीड़ानी शुरू हो गई है अब लगनों के बाद तो मुझे तो काफी अच्छा ही लगा काफी कमफटेबल था काफी प्रीमियम भी थी पर आपको भी कियर करनी पड़ेगी इस ट्रेंड की और अभी हमारी ट्रेंड एंट्र कर रही है आय पर रात को तो मैं तो यहीं उतरने वाला हूं आप लोग कब आ रहे हो 26 जनवरी को आ रहे हो या नहीं आयुद्या दाम जंक्शन यह मुझे कमेंट पर बता देना और अभी मैं दर्बंगा तक नहीं जाओंगा दर्बंगा तक कि आपको पहुंचाए कल सुभा ग्यारा और अभी मैं आपको देखा हूं